Hello friends, welcome back to my channel legal help in Hindi. Friends, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं मैटरनिटी लीव के बारे में। मैटरनिटी लीव के बारे में एक भ्रम पैदा होता है कि क्या मैटरनिटी लीव के दौरान कोई भी एम्प्लॉयर किसी भी महिला को एम्प्लॉयमेंट से निकाल सकता है या फिर नहीं। आज हम इसी टॉपिक पर बात करने वाले हैं, तो वीडियो से आखिर तक जुड़े रहिए। वीडियो इन्फॉर्मेशन अच्छी लगे तो आप इस वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। मैटरनिटी बेनिफिट, जैसे कि नाम से ही पता चलता है, मातृत्व लाभ। इसका फ़ायदा वही महिलाएं उठा सकती हैं जो कि प्रेग्नेंट होती हैं या फिर जस्ट उनकी डिलीवरी हुई है। मैटरनिटी लीव हमेशा पेड होती हैं। इस दौरान कंपनी को महिला को पूरी सैलरी पे करनी होती है, हालांकि वो इस दौरान छुट्टी पर होती है और महिला की जगह दूसरे कर्मचारी को काम पर भी लगाना पड़ता है। उन्हें काम के लिए ट्रेनिंग भी देनी पड़ती है। इस तरह से कंपनी को ज़्यादा खर्च करना पड़ जाता है। इसलिए कंपनी महिलाओं को इस दौरान रिज़ाइन करने के लिए फोर्स करती हैं, जो कि पूरी तरह से गलत है। कोई भी महिला जो कि ऐसी जगह पर काम करती है जहां पर 10 या फिर उससे ज़्यादा एम्प्लॉय काम करते हैं, वहां पर महिलाएं मैटरनिटी लीव का बेनिफिट उठा सकती हैं। मैटरनिटी बेनिफिट एक्ट 1961 के तहत मैटरनिटी लीव का बेनिफिट उठाया जा सकता है और इस एक्ट का बेनिफिट वो महिलाएं भी उठा सकती हैं जो कि कॉन्ट्रैक्चुअल बेसिस पर जॉब करती हैं या फिर परमानेंट नौकरी में हैं या फिर किसी प्राइवेट जॉब में काम करती हैं। मैटरनिटी अमेंडमेंट बिल 2017 में इस एक्ट में कुछ मेजर बदलाव किए गए, जिसके बाद अगर कोई महिला किसी कंपनी में जहां पर 10 या फिर उससे ज़्यादा लोग नौकरी करते होंगे, अगर वो महिला वहां पर एक साल या फिर उससे ज़्यादा से काम करती है या फिर 80 दिनों से काम कर रही है, तो वो महिला मैटरनिटी लीव का बेनिफिट ले सकती है और इस दौरान उसे पूरी सैलरी भी दी जानी ज़रूरी होती है। ये एक्ट फैक्ट्री में, माइन में, दुकानों में, सरकारी नौकरियों में, इस तरह की छोटी मोटी दुकानें जहां पर 10 से ज़्यादा एम्प्लॉय काम करते हैं, वहां पर महिलाएं इस बेनिफिट का लाभ उठा सकती हैं। तो सवाल ये भी उठता है कि मैटरनिटी बेनिफिट जो लीव होती हैं वो कितने दिन की होती हैं। मैटरनिटी अमेंडमेंट बिल 2017 में बदलाव के बाद अब महिलाओं को 26 सप्ताह की पेड लीव मिल सकती हैं। पहले ये 12 सप्ताह की मिला करती थी और अपनी सुविधा के अनुसार महिलाएं इस लीव को दो भागों में डिवाइड भी कर सकती हैं, यानी कि डिलीवरी से पहले 8 हफ्ते की लीव ले सकती हैं और डिलीवरी के बाद 16 हफ्ते की छुट्टियां वो आसानी से ले सकती हैं। मैटरनिटी लीव दो बार ली जा सकती है, यानी कि दो प्रेगनेंसी के लिए मैटरनिटी लीव दी जाती है।
लेकिन अगर आपका तीसरा बच्चा होने वाला है तो ये लीव सिर्फ 12 हफ्तों की दी जाती है। सेम यही लॉ उन महिलाओं पर भी लागू होता है जो महिलाएं सैरोगेसी के जरिए से बच्चा पैदा करवाती हैं, तब वो मैटरनिटी लीव सिर्फ 12 हफ्ते की ले सकती हैं। इसी तरह से गवर्नमेंट जॉब में जो महिलाएं काम करती हैं वहाँ पर मैटरनिटी लीव जो होती हैं वो 180 दिन की होती हैं और वहाँ पर भी इसे दो भागों में डिवाइड किया जा सकता है, यानी कि प्रेगनेंसी से पहले और प्रेगनेंसी के बाद दोनों तरह से उसको डिवाइड किया जा सकता है। इसी तरह से अगर कोई बच्चा गोद लेता है तो मैटरनिटी लीव जो होती है वो 12 सप्ताह की हो जाती है, लेकिन बच्चे की जो उम्र होनी चाहिए वो कम से कम 3 महीने की होनी चाहिए और मैटरनिटी लीव गोद लेने के दिन से ही स्टार्ट हो जाती है। तो अब सवाल ये उठता है कि मैटरनिटी लीव के दौरान क्या कोई एम्प्लॉयर आपको नौकरी से निकाल सकता है? अगर कोई महिला मैटरनिटी लीव पर है और लीव के दौरान एम्प्लॉयर उसे नौकरी से निकाल देता है, वैसे तो इंडिया में एक एम्प्लॉयर मैटरनिटी लीव के दौरान किसी भी महिला को नौकरी से नहीं निकाल सकता और ना ही किसी महिला को मैटरनिटी लीव देने से मना कर सकता है। तो हर एक महिला एम्प्लॉयमेंट के दौरान मैटरनिटी बेनिफिट का जो लाभ होता है वो उठा सकती है। लेकिन अगर आपको मैटरनिटी लीव के दौरान नौकरी से निकाल दिया गया है या बर्खास्त कर दिया गया है तो आपको अपनी शिकायत कंपनी के एचआर डिपार्टमेंट को करनी चाहिए। एचआर आपकी प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। अगर एचआर के द्वारा आपकी कोई भी राहत नहीं मिलती है या फिर आप उससे सेटिस्फाई नहीं होते हैं तो आप अपने एम्प्लॉयर को लीगल नोटिस भेज सकते हैं। इसके लिए आपको एक एक्सपर्ट एडवोकेट की ज़रूरत पड़ती है और आपको उसका सहारा ज़रूर लेना चाहिए। आमतौर पर एक लीगल नोटिस भेजने के बाद काफ़ी हद तक प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती है, लेकिन अगर इसके बावजूद भी आपकी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती है तो आप लेबर कोर्ट का सहारा ले सकते हैं और वहाँ पर आप इसके रिगार्डिंग केस भी फाइल कर सकते हैं। लॉ के अकॉर्डिंग अगर कोई एम्प्लॉयर मैटरनिटी लीव देने से मना करता है तो उस पर पाँच हज़ार रुपये का जुर्माना लगाया जा सकता है और तीन महीने की पनिशमेंट भी दी जा सकती है। और अगर आपका एम्प्लॉयमेंट आपको बर्खास्त करता है इस दौरान तो उसे तीन से बारह महीने की सज़ा भी हो सकती है। तो फ्रेंड्स, ये था वीडियो हमारा मैटरनिटी लीव के ऊपर। होप कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो इन्फॉर्मेशन अच्छा लगा है तो आप इस वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा।